Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट शिमला के द्वारा एक रिक्रूटमेंट नोटिस जारी किया गया है। इसमें आपको बताएंगे विभिन्न तरह के पदों के लिए ये आवेदन मांगे गए हैं। 5 सितंबर 2023 यानी 5/9/2023 के बाद यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। Closing date of online application रहेगी आपकी 30/9/2023। तो देखिए धीरे धीरे हिमाचल प्रदेश में जो भर्ती प्रक्रिया है आपको ट्रैक पे आती हुई दिखेगी, क्योंकि अब देखिए लगभग बरसात का मौसम भी ख़त्म होने वाला है और माननीय मुख्यमंत्री श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी के द्वारा क्लियर कर दिया गया है कि शीघ्र ही हिमाचल प्रदेश में एक नया ट्रांसपेरेंट और एक आधुनिक सुविधाओं से लैस नया कमीशन कंस्टिट्यूट किया जाएगा और उसके माध्यम से आपकी भर्ती प्रक्रियाएँ शुरू होगी। तो अब आप अपने आप को तैयार कर लीजिएगा, अपनी स्टडी का एक प्लानिंग कीजिए, एक निश्चित शेड्यूल बनाइए और उसके अनुरूप अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाइएगा। देखिए यहाँ पे हम आपको बता दें कि हाई कोर्ट में Clerk की वैकेंसीज भी निकली है, आप इनके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। देखिए आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है, चाहे वैकेंसीज़ की संख्या कम हो या ज़्यादा हो, यदि आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में बिल्कुल तन मन धन से जुटे हैं, जुड़े हैं, तो आपको देखिए कभी भी ये नहीं सोचना है कितनी वैकेंसी निकली है। जिस वैकेंसीज़ के लिए आप सूटेबल बैठते हैं, आपकी क्वालिफिकेशन उसे ज़रूर भरिएगा, क्योंकि देखिए ये आपके जो छोटे छोटे एक्सपीरियंसेस होंगे डिफरेंट तरह के एग्जामिनेशन के, ये आपको एक दिन परफेक्शन की तरफ ले जाएंगे। इस चीज़ को आप याद रखिएगा। देखिए जब आप 200 प्रश्न उस एग्जामिनेशन में जाके या 150 प्रश्न जितने का भी आपका पेपर होता है उन्हें आप अटैम्प्ट करते हैं, तो उन क्वेश्चंस में से यदि अगले एग्जाम में 5 प्रश्न भी रिपीट होते हैं तो आप ये मान के चलिए जो फ्रेशर कैंडिडेट है उससे आपने 5 मार्क्स ज़्यादा ले लिए हैं। आपकी सक्सेस का ये मूल मंत्र बन सकता है। तो यहाँ पर हम आपको बता दें कि Clerk की यदि आप बात करें तो Clerk के यहाँ पे 15 पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। और हम आपको अपडेट कर दें कि Elite Study टीम के द्वारा Himachal Pradesh High Court Clerk examination की एक बहुत ही बेस्ट बुक तैयार की गई है। इस बुक की सबसे बड़ी विशेषता है यहाँ पे आपको मिलते हैं प्रीवियस सॉल्वर्ड पेपर, उसके बाद कंप्लीट सिलेबस है, तो आप इस किताब के साथ में इस तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। तो इस तैयारी की इस किताब को लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको Elite Study co dot in website पर जाना पड़ेगा, वहीं से आप ऑर्डर करेंगे, इंडियन पोस्टल सर्विसेज के माध्यम से किताब आपके घर पहुंच जाएगी। इसी तरह से हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट में प्रोसेस सर्वर्स की है या अन्य एग्जामिनेशन होती है उसकी भी हमारी एक सेपरेट बुक है, तो आप इन किताबों का लाभ उठा सकते हो। स्टेनोग्राफर क्लास 3 की बात करें तो 5 वैकेंसीज के लिए ये आवेदन मांगे गए हैं। Translator क्लास 3 के लिए देखिए 2 वैकेंसीज निकाली गई है। Translator उर्दू के लिए 1 वैकेंसी निकाली गई है। Translator पंजाबी की बात करें तो इसके लिए भी 1 वैकेंसी निकाली गई है। असिस्टेंट प्रोग्रामर देखिए IT sector के अभ्यर्थियों के लिए बता दें कि एक वैकेंसीज के लिए आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। Clerk के 15 पद रहेंगे। Driver के 6 पदों के लिए ये आवेदन मांगे गए हैं। सफाई कर्मचारी जो कि चतुर्थ श्रेणी में आते हैं उनके भी 4 पद, पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं।
माली की बात करें तो माली के लिए पाँच वैकेंसीज है। तो आप देखिए इसमें रहते ही आप अप्लाई कर दीजिए जिन जिन वैकेंसीज के लिए आपकी एलिजिबिलिटी बनती है, क्योंकि हाई कोर्ट में भी एक प्रतिष्ठित जॉब होती है, आपकी एक स्टेशनरी जॉब मानी जा सकती है। आप अच्छे से एक जगह में देखिए, आपने देखा होगा अक्सर जब आप कोर्ट में जाते हो तो आपकी लिंग्विस्टिक जो लैंग्वेज की पावर है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो Elite Study टीम की बुक्स के साथ में आप अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। सिंपली आप Elite Study कोरोटिन वेबसाइट पर जाइए और वहाँ से जाकर के इन किताबों को ऑर्डर कर लीजिए और नियमित रूप से आप सेल्फ स्टडी के साथ जा सकते हैं, क्योंकि सेल्फ स्टडी ही आपका सबसे बेस्ट सोर्स होता है। आप ये मान के मत चलिएगा कि आप किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाते हैं तो वहाँ पे अब आपकी सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होने वाली है। आप हर गली, हर मोहल्ले, हर गाँव में देख सकते हैं, हज़ारों की संख्या में विद्यार्थियों ने कोचिंग ली है, लेकिन आजकल वो फिर से घर में बैठे हैं। तैयारी करने का जो सबसे बेस्ट तरीका होता है सेल्फ इवेल्युएशन है। पहले अपने आप को इवेल्युएट करो कि जिस परीक्षा के लिए आप बैठने जा रहे हैं उस परीक्षा की जो रिक्वायरमेंट है, जो उसका सिलेबस है, उसके अनुसार आपके पास कितनी नॉलेज है। फिर उसके बाद उसके अकॉर्डिंग टू आप स्रोत फाइंड आउट कीजिए। यदि आपको अच्छी बुक्स मिल जाती है तो उस बुक्स को आपने बार बार रिवाइज करना होता है। रिवीजन से देखिए क्या होता है, डाटा आपके ब्रेन में सेटल्ड हो जाता है और डाटा यदि अच्छे से आपके दिमाग में सेटल्ड हो गया तो जब आप एग्जामिनेशन में बैठते हैं तो जो विकल्प होते हैं उन विकल्पों में से सही उत्तर का चयन करने में आपको सहायता मिलती है। तो आपको एक इस तरह की एटीट्यूड, एक इस तरह की अप्रोच अपने दिमाग में डेवलप करनी है। पहले अपना टाइम टेबल बनाइए, अपनी सेल्फ इवेल्युएशन कीजिए, जो जो चीज़ें आपको चाहिए। जैसे देखिए आपकी हैबिट में क्या होना चाहिए, आपको हर रोज़ न्यूज़पेपर जरूर पढ़ना है सुबह उठ के, चाहे आपको उसमें से कुछ समझ आ रहा है नहीं आ रहा है। जैसे आप धीरे धीरे उसमें जाएंगे तो आपके परफेक्शन बढ़ना शुरू हो जाएगा। बहुत से विद्यार्थियों की ये भी हमें कमेंट्स आती है कि सर न्यूज़पेपर में हमें पता नहीं चलता है क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। देखिए यदि आप ह्यूमैनिटीज़ से आते हैं, आपका इंटरेस्ट हिस्ट्री में है तो आप हिस्ट्री को तवज्जो दीजिए, आर्टिकल्स में जाइए, एडिटोरियल पेज को आप पढ़िए। यदि आप पॉलिटिक्स से संबंधित है तो आप पॉलिटिक्स की खबरों को थोड़ा सा तवज्जो दीजिए। आप इकोनॉमिस्ट है तो इकोनॉमिस्ट की तरफ जाइए। देखिए धीरे धीरे आपकी ये चीज़ें समझ आनी शुरू होगी। फिर आप इंडियन पॉलिटी पढ़ेंगे, हिस्ट्री पढ़ेंगे, इकोनॉमी पढ़ेंगे, जियोग्राफी पढ़ेंगे। फिर आप Elite Study के प्लेटफॉर्म पर जाएंगे तो ये सारी किताबें आपको मिल जाती है। त्रैमासिक करंट अफेयर्स है, यूनियन और एचपी गवर्नमेंट का बजट है, इकोनॉमिक सर्वे है। जब ये चीज़ें आप पढ़ेंगे तो आपको सरकार की समझ आएगी, आपकी ये समझ डेवलप होगी और निश्चित तौर पे आपको सफलता मिलेगी। तो हिमाचल प्रदेश में काफ़ी बल्क में अब नौकरियां आने वाली है, तो आप अपने आप को तैयार कर लीजिएगा। नियमित रूप से आप पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.